बहुत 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 बड़ी नोटिफिकेशन आई है जीएसटी में। तीन नोटिफिकेशन आई है, एक नहीं, दो नहीं, एक साथ तीन नोटिफिकेशन आई है। अगर आप रेगुलर टैक्स पेयर हो तो आपके लिए नोटिफिकेशन है, अगर आप कंपोजिशन टैक्स पेयर हो तो आपके लिए नोटिफिकेशन है, अगर आपने रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा दिया है तो भी आपके लिए एक नोटिफिकेशन है। हर प्रकार के एसएससी के लिए आज नोटिफिकेशन आई है। आइए दोस्तों, एक नोटिफिकेशन के बारे में डिटेल से बात करते हैं। बने रहिएगा इस वीडियो के एंड तक। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूलें, बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। आइए दोस्तों, बढ़ते हैं नोटिफिकेशन की तरफ। ऐसा नोटिफिकेशन जो सबके लिए एप्लीकेबल है, नोटिफिकेशन नंबर 66 जो कि आज 21 सितंबर को इश्यू हुआ है। दोस्तों, इस नोटिफिकेशन को पढ़ने से पहले मैं आपको एक सेक्शन बताना चाहूंगा, सेक्शन नंबर 31, जो बात करता है टैक्स इनवॉइस की टाइमलाइन के बारे में कि आपको टैक्स इनवॉइस स्पेसिफिक पीरियड में इश्यू करना होता है। उसमें एक स्पेसिफिक सिचुएशन दे रखी है जो कि दी हुई है सबसेक्शन 7 में। वो क्या बोलती है, अगर आपने कोई माल रिमूव किया है, आपने बेचा नहीं है, आपने रिमूव किया है सेल ऑन अप्रूवल बेसिस पे, उस केस में आपको इनवॉइस इश्यू करना होता है। या तो अगर अप्रूवल आ गई है तो आपको इश्यू करना है, और अगर रिमूवल के छह महीने के अंदर अंदर आपके पास अप्रूवल नहीं आई है तो आपको छह महीने खत्म होते ही टैक्स इनवॉइस इश्यू करना होता है। ये स्पेसिफिक कंडीशन दी गई है सबसेक्शन 7 ऑफ सेक्शन 31। अब मैं आपको क्यों बता रहा हूं ये सबसेक्शन 7 सेक्शन 31, क्योंकि दोस्तों जो नोटिफिकेशन नंबर 66 आज आया है वो इसी के बारे में बात करता है। ये जो छह महीने की टाइम लिमिट है इसी को एक्सटेंड करने की बात कर रहा है, बट सबसेक्शन 7 के कंप्लीट केस में नहीं, केवल और केवल अगर आपने माल बाहर भेजा है out of India, out of India आपने अप्रूवल बेसिस पे अगर माल बेचा है बाहर, और आपके जो छह महीने रिमूवल के बाद के छह महीने फॉल हो रहे थे, खत्म हो रहे थे 20 मार्च 2020 से लेके 30 अक्टूबर 2020 को, अगर आपके रिमूवल के छह महीने खत्म हो रहे थे, आपको नेक्स्ट डे इनवॉइस रेज करने की लायबिलिटी आ रही थी। अगर आपको 20 तारीख को खत्म हो गया तो 21 मार्च को आपको इश्यू करना था। तो अगर 20 मार्च से लेके 30 अक्टूबर 2020 के बीच का पीरियड है, उसमें आपके छह महीने खत्म हो रहे हैं और आपने कंप्लायंसेस नहीं करी है दोस्तों, तो आपके लिए टाइम बढ़ा दिया गया है और 31 अक्टूबर 2020 आपके लिए वो टाइम कर दिया गया है। अब आप आपका इनवॉइस 31 अक्टूबर 2020 तक कर सकते हो। आप बोलोगे कि सर आपने लास्ट की चार लाइन सी क्यों पढ़ी, पांच लाइन सी क्यों पढ़ी, ऊपर के क्यों नहीं पढ़ी? तो दोस्तों ऊपर की लाइंस जो बोल रही है वो ये बोल रही है कि हमने आपको कुछ दिन पहले अप्रैल में एक नोटिफिकेशन दिया था, नोटिफिकेशन नंबर 35। उसी नोटिफिकेशन के क्लोज 1 में हम एक और फर्स्ट प्रोविजो के बाद में एक और प्रोविजो इंसर्ट कर रहे हैं। नोटिफिकेशन नंबर 35 हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके थे जब ये नोटिफिकेशन आया था। वीडियो के एंड में आपको लिंक मिल जाएगी दोस्तों इसके बारे में।
बहुत सी रिटर्न्स की ड्यू डेट इसने बढ़ाई थी, बहुत सी कंप्लायंसेस की ड्यू डेट्स बढ़ाई थी, जिसमें इन्होंने अब एक और कंप्लायंस की ड्यू डेट ऐड कर दी है, जो कि अभी हमने डिस्कस करी। अगर गुड्स गया है out of India on sale of approval basis और return base, sale on return approval basis पे अगर गुड्स गया है, छह महीने आपके खत्म हो रहे हैं 20 मार्च 2020 से लेके 30 अक्टूबर 2020 को अगर आपके छह महीने खत्म हो रहे हैं तो आपको इनवॉइस इश्यू करने की डेट आपके लिए 31 अक्टूबर 2020 कर दी है दोस्तों। अब हम बात आते हैं नोटिफिकेशन नंबर 67 पे, जो फायदेमंद है दोस्तों कंपोजिशन डीलर्स के लिए। जी हाँ, जो लोग GSTR 4 फाइल कर रहे थे उनके लिए फायदे का सौदा है दोस्तों। जीएसटी में एक सेक्शन है, सेक्शन नंबर 47, जो बात करता है लेट फीस के बारे में। जितनी भी तरह की आपकी रिटर्न्स है उनकी लेट फीस के बारे में बात करता है कि इससे ज्यादा लेट फीस नहीं ली जाएगी। उसमें से इन्होंने सबके लिए अमेंडमेंट नहीं किया, इन्होंने अमेंडमेंट किया है GSTR 4 की रिटर्न के लिए। इससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, एक नोटिफिकेशन आया था 73 ऑब्लिक टू नोट वन सेवन, जो कि 29 दिसंबर 2017 को ये नोटिफिकेशन आया था। इस नोटिफिकेशन ने ये बोला था दोस्तों कि आप अगर GSTR 4 फाइल कर रहे हो तो आपसे हम पेनल्टी लेंगे 50 रुपए से ज्यादा की पेनल्टी पर डे की हम आपसे नहीं लेंगे। और अगर, और अगर नील की आपकी GSTR 1 है तो 10 रुपए पर डे से ज्यादा हम आपसे पेनल्टी नहीं लेंगे। आपके सामने नोटिफिकेशन खुला हुआ है, इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है which is in excess of an amount twenty five rupees for every day during which such failure continues, 25 C GST, 25 S GST। तो हम 50 रुपए से ज्यादा पर डे की आपकी पेनल्टी नहीं लेंगे। और अगर नील की है आपकी रिटर्न 47 में GSTR 4, तो हम आपसे लेट फीस 10 रुपए सी जीएसटी, 10 रुपए एस जीएसटी पर डे 20 रुपए से ज्यादा हम आपसे पेनल्टी नहीं लेंगे। हालांकि ये टोटल अमाउंट जो जा सकता था वो कितना जा सकता था, 10,000 रुपए तक आपके पेनल्टी लग सकती थी दोस्तों। अब इन्होंने बदलाव क्या किया है, अमेंडमेंट क्या लेके आए हैं दोस्तों। इस अभी जो नोटिफिकेशन आपने देखा उसमें उन्होंने सेकंड प्रोविजो के नीचे एक और प्रोविजो इंसर्ट कर दिया, और इस प्रोविजो में इन्होंने ये बोल रहे हैं कि अगर आप, मैं रीडिंग नहीं कर रहा हूं, आपके सामने नोटिफिकेशन खुला हुआ, आप रीडिंग कर सकते हो, मैं डायरेक्ट आपको क्रक्स समझाता हूं दोस्तों। ये बोल रहे हैं अगर जुलाई 17 से लेके, जी हाँ, जीएसटी के बहुत स्टार्टिंग से, very inception from the GST, July 2017 से लेके मार्च 2020 तक की GSTR 4 अगर आपने आज 21 सितंबर तक भी नहीं भरी है, चाहे इससे नील की थी चाहे इससे कुछ अमाउंट था, अगर नहीं भरी है और आप 22 सितंबर कल से लेके 31 अक्टूबर 2020, 22 सितंबर 2020 से लेके 31 अक्टूबर 2020 तक भी आप रिटर्न भर देते हो तो हम आपसे एक रुपया भी नहीं लेंगे लेट फीस का, अगर आपकी रिटर्न नील की है तो।
और अगर नील की नहीं है तो ढाई सौ रुपए सीजीएसटी, ढाई सौ रुपए एसजीएसटी, टोटल पांच सौ रुपए एक क्वार्टर की जीएसटीआर फोर का हम आपसे पांच सौ रुपए से ज्यादा नहीं लेंगे। WAIVED OFF है आपके लिए, जो दस हजार तक जा सकता था अब वो पांच सौ रुपए तक आ गया है। अब बहुत से जने बोलेंगे कि अगर मैं आज इक्कीस तारीख को भरता हूं तो, या मैंने पहले ही भर दिया बट लेट भरी है तो, तो दोस्तों फिर आपको पचास रुपए पर डे या बीस रुपए पर डे जिस भी कैटेगरी में आप फॉलो रहे हो मैक्सिमम दस हजार रुपए तक की पेनल्टी आपको चुकानी पड़ेगी। और आप सोचो कि आपने चुका दी है ऑलरेडी, क्या वो आपको रिफंड हो जाएगी इस नोटिफिकेशन से? जी नहीं, आपको रिफंड नहीं होने वाली है, आगे भी वो आपको रिफंड नहीं होगी। मुझे नहीं लगता गवर्नमेंट ऐसा कोई नोटिफिकेशन लेके आने वाली है। तो बाईस सितंबर दो हज़ार बीस से लेके इकतीस अक्टूबर दो हज़ार बीस तक आप रिटर्न भर दीजिए, आपके नील की या फिर पांच सौ रुपए से ज्यादा की पेनल्टी नहीं लगेगी। अब बात करते हैं नोटिफिकेशन नंबर अड़सठ, ये उन असिसीज के बारे में बात करेगा जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा दिया है। ये नोटिफिकेशन जानने से पहले मैं आपको बता देता हूं दोस्तों, एक रिटर्न है जीएसटी में जीएसटीआर टेन करके, वो रिटर्न फाइल करनी होती है जब आप जीएसटी रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा लेते हो, उसके तीन महीने के अंदर अंदर आपको रिटर्न फाइल करनी होती है। अगर नहीं करते हो टाइमली तो सेक्शन सैंतालीस में आपके ऊपर पेनल्टी लग जाती है दोस्तों। वो पेनल्टी आपके ऊपर दस हजार रुपए तक की वो पेनल्टी आपके ऊपर लग सकती है अगर तीन महीने में आप नहीं सबमिट करते हो तो। अब उसके लिए उन्होंने टाइम लिमिट दे दी है, बढ़ा दी है और बोला है कि जिनका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो चुका है, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा लिया है, तीन महीने निकल चुके हैं, जीएसटी टेन नहीं भरी है, उनके पास अभी भी वक्त है बाईस सितंबर, बाईस सितंबर से लेके इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस के बीच। जी हाँ दोस्तों, ध्यान से देख लीजिएगा, ध्यान से सुन लीजिएगा, बाईस दिसंबर दो हज़ार बीस से लेके इकतीस दिसंबर दो हज़ार बीस तक अगर आप आपके जीएसटीआर टेन भरते हो जो कि ओरिजिनल ड्यू डेट के बाद है, तो हम आपसे पेनल्टी कितनी लेंगे, ढाई सौ रुपए सी जीएसटी और ढाई सौ रुपए एसजीएसटी, मतलब पांच सौ रुपए से ज्यादा अगर कोई पेनल्टी होगी वो लैप्स कर दी जाएगी, उससे ज्यादा की पेनल्टी आपसे नहीं ली जाएगी। तो ये बहुत ही welcome move है जीएसटीआर टेन सरकार की तरफ से। हाँ, इसमें एक और उनको रियायत देनी चाहिए थी कि जीएसटीआर टेन की मेरे हिसाब से लेट फीस पूरी तरह से ही माफ होनी चाहिए, क्योंकि रजिस्ट्रेशन कैंसिल कराने के बाद बहुत जनों को पता ही नहीं होता, बहुत जने भूल जाते हैं ये कराना। तो मेरे हिसाब से ये लेट फीस वेव ऑफ होनी चाहिए, कंप्लीटली होनी चाहिए। और जिन लोगों ने ऑलरेडी लग चुकी है, जमा करा चुके हैं, उनको मेरे हिसाब से रिफंड होनी चाहिए। आप लोगों को ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर करना चाहिए ताकि आपको आपकी लेट फीस रिफंड हो।
तो दोस्तों ये तीन नोटिफिकेशन आए हैं 66, 67, 68 आई बिलीव इससे बहुत बड़े लेवल पे एसएससी को, व्यापारी भाइयों को बहुत बड़ा फायदा होने वाला है। आप सबको इन नोटिफिकेशन को वेलकम करना चाहिए। मैं ये नहीं बोलता कि अपने आप में संपूर्ण नोटिफिकेशन या इससे अच्छा कुछ और नहीं हो सकता क्या, बट ठीक है, जो अच्छा हुआ है उसका हमें वेलकम करना चाहिए और इसका फायदा जरूर उठाना चाहिए। अगर अभी तक आपने कंप्लायंस नहीं करी है तो आपको ध्यान रखना है GSTR 10 के लिए इकतीस दिसंबर 2020 है, बट GSTR 4 के लिए और goods sent on approval out of India उसके लिए इकतीस अक्टूबर ही है, उसके लिए इकतीस दिसंबर 2020 नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आज की अपडेट, आई बिलीव आपको ये पसंद आई होगी। अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप लाइक कर दीजिएगा, अभी आप सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत। और हाँ दोस्तों, एक और अनाउंसमेंट करना था, अगर आपको डायरेक्टली हमारे साथ फोन कॉल पे जुड़ना है, सोशल मीडिया पे जुड़ना है, तो नीचे हमने लिंक दी है आपको, वहां जाके आप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, मेंबरशिप ले सकते हैं। दोस्तों हम बिल्कुल 100% आपसे फोन पे भी मिलेंगे। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।